लालु प्रसाद यादव पलामु प्रवास करें मेदनी नगर के सरकित हाउस के एक कमरे में लालु यादव रुके हुए हैं उसी कमरे में मंगलवार की सुभा लगे एक वॉल फैन में आग लग गई चुंगारी जैसी आग की घटना हुई हलाकि उस वक्त लालु यादव जाइनिंग टेबल पर नाश्ता कर रहे थे जैसे ही चुंगारी निकली सेवादारों ने ततकाल उस कमरे की बिजलिक कटवा दी और जलते पंखे को वहाँ से निकाल कर बाहर कर दिया जस वक्त यह घटना घटी उस वक्त कमरे में लालु यादव मौजूर नहीं थी लालु प्रसाद यादव को किसी प्रकार का कोई नुप्सान नहीं हुआ है बताते चले कि राश्ट्रिय जनता दल के सुप्रीमो लालु प्रसाद यादव तीन दिवस्ती दोरे पर पलामु आये हुए हैं बहीं मंगलवार को उन्हें कारिकरताव और पाठी नेताव से मुलकात करनी है जबकि 8 जून को लालु प्रसाद यादव पलामु वहवार न्यायाले में पेश होंगे बतादे कि वर्ष 2009 के आदर्ष अचार संगीता उलंगन मामले में लालु प्रसाद यादव की कोट में पेशी होंगी गड़वा जिले में चुनाव प्रचार प्रसाद के दोरान लालु प्रसाद यादव और उनके पाइलट सहित अन्य के खिलाफ आदर्ष अचार संगीता उलंगन का मामला दर्श कराया गया था इसी सिलसले में वो पलामू में रुके हुए थे और ऐसी घटना घटे प्रसे हाला कि अभी लालु प्रसाद यादव पर किसी प्रकार का खत्रा नहीं है और वो खत्रे से बाहर है ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे इंसाइडर लाइव के साथ धन्यवाद